नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel FM Gyaan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं और कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीज़ सिखा सके, कुछ नई जानकारी दे सके। आज के फाइनेंशियल ज्ञान टॉपिक में हम Yes Bank से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पर तीन से चार मिनट के एनालिसिस में डिलीवरी जो हो रही है और जो क्वांटिटी ट्रेड हो रही है इस वीक की, और चाहे हम बात करें इस मंथ की या आज की, उस पर यहाँ पर मैं आपका नज़र डलवाना चाहूँगा। और साथ ही साथ बात करेंगे कि अभी के टाइम में हमें Yes Bank में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या दूर रहना चाहिए और कैसे आपका पैसा फंस सकता है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो स्टार्ट करता हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। इंस्टाग्राम पे हमने अपना नया पेज बनाया, अगर आप वहाँ नहीं फॉलो कर रहे हैं तो जरूर फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ पर crypto and stock market related memes and quotes और इन्फॉर्मेशनल वीडियो हम शेयर करते रहते हैं। At the rate F M Gyan handle है हमारा इंस्टाग्राम पे। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करते ही पहले मैं Yes Bank का आज के डाटा के बारे में बात करना चाहूँगा। अगर आज के डाटा के बारे में बात करें तो जैसा आप लोग को भी पता है कि लगभग स्टॉक मार्केट हो चाहे क्रिप्टो मार्केट, दोनों ही जगह पर काफ़ी बम्पर गिरावट देखने को मिली है। और ये गिरावट रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर स्टार्ट हो चुकी है उसके वजह से देखने को मिली है और इसका असर Yes Bank पे भी पड़ा हुआ है। आप देख सकते हैं तेरह रुपये पैंतालीस पैसे पे Yes Bank ओपन हुआ था, उसके बाद बारह रुपये साठ पैसे पे जाके गिरा है, जबकि तेरह रुपये पैंसठ पैसे तक के हाई बनाया। उसके बाद क्योंकि सेलिंग प्रेशर यहाँ पर बहुत ज़बरदस्त था और स्टॉक यहाँ पर नीचे गिरता गया और बारह रुपये साठ पैसे पे क्लोज हुआ है। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं, काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली आज Yes Bank में, लगभग नाइन परसेंट का lower circuit देखने को मिला है यहाँ पर। अब इसके अलावा अगर हम बात करें डाटा के बारे में, जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डाटा आपको एनएससी पे मिल सकता है। आप हिस्टोरिकल डाटा जाके सेलेक्ट कर सकते हैं, Yes Bank नाम डालेंगे और साथ ही साथ आप अपनी डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। आप एक हफ्ते का देखना चाह रहे हो या आज का देखना चाह रहे हो, चाहे आप एक महीने का देखना चाह रहे हो। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, यहाँ पर मैंने अभी टू वीक का सेलेक्ट कर रखा है, बट आप इसे पूरा फरवरी मंथ के लिए भी सेलेक्ट करेंगे तो वो भी डाटा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेन चीज़ जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको, तो आप देख सकते हैं जो डिलीवरी है आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा डिलीवरी उठी है। इस चीज़ को मैं नहीं नज़रअंदाज कर सकता हूँ, डिलीवरी उठी है, लेकिन उसके अलावा जो क्वांटिटी ट्रेड है वो भी आप आज का डाटा अगर देखेंगे और बाकी पिछले कुछ दिनों का डाटा देखेंगे तो यहाँ पर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लेवल पे ट्रेड हो रही है। डिलीवरी उठी है, no doubt it's a good sign, but साथ ही साथ सेलिंग भी उस हिसाब से हो रही है, इसी वजह से यहाँ पर क्वांटिटी जो ट्रेडेड की है वो बढ़ रही है। तो ऐसे में Yes Bank एक छोटा स्टॉक है और आपको ही पता है अपने 52 वीक लो के करीब में है और यहाँ पर ऑपरेटर्स का अच्छा खासा गेम भी देखने को मिलता है Yes Bank में। तो इसलिए मैं एडवाइस करूंगा यहाँ पर अभी इन्वेस्टमेंट मत करें, क्योंकि यहाँ पर अभी ये जो 52 वीक लो के पास आप देख रहे हैं इसको और गिराया जा सकता है। अब चाहे आप वो कह सकते हैं ऑपरेटर का गेम, चाहे आप कहें रशिया यूक्रेन का वॉर, लेकिन अभी और गिर सकता है। तो ऐसे में यहाँ पर बहुत रिस्की इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। इसके अलावा आपके पास बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक हैं जो कि डिस्काउंट में मिल रहे हैं, आप उनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर Yes Bank में अभी करना चाह रहे हैं तो एक चीज़ पर बिल्कुल ध्यान रखिएगा, किसी भी यूट्यूबर, किसी भी एनालिसिस या फर्जी न्यूज़ सुन सुन के आप स्टॉक में मत लगाइएगा पैसा।
क्योंकि एक सच्चाई आप जान लीजिए, कभी भी वर्ल्ड वॉर होता है या फिर छोटी मोटी वॉर होती है या इंटरनेशनल कोई भी टेंशन होता है या किसी कंट्री पे अटैक होता है, तब स्टॉक मार्केट जो गिरता है उसमें तीन से चार महीने रिकवरी का टाइम लेता है। और yes bank आप ऑलरेडी देख रहे हैं कितना टाइम ले रहा है रिकवरी में। अभी पुरानी रिकवरी ही लोगों की यहाँ पर नहीं निकल पा रही है। अगर आपने फ्रेश इन्वेस्टमेंट करा तो आपको और ज़्यादा टाइम लगेगा रिटर्न निकालने का इक्विटी में। तो इस वजह से उतना ही पैसा लगाइए जिन लोगों ने ऑलरेडी लगा रखा है उनके लिए एवरेज करने का सही समय हो सकता है। बट अगर आप लॉन्ग टर्म करना चाह रहे हैं तो ही एवरेज करिएगा, अदरवाइज फिर भी एवरेज भी मत करिए और ना ही फ्रेश इन्वेस्टमेंट अभी करिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हो रही है। तो ऐसे में इन टाइप के स्टॉक्स से कुछ दिनों के लिए दूर रहना ही सही रहेगा जब तक मार्केट वॉलेटाइल है। इसके अलावा अगर आपकी कोई क्वेरी है, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank.